जैम आता दी दोस्तों स्वागत करता हूँ आपके अपने पसंदीदा चैनल पर कल दिल्ली बजार ने 71 के साथ खेल चुरू किया फरीदाबाद ने 42 रिपीट मार दी गाजियाबाद में 41, गली ने 63 और दिशावर ने आज सुबा 92 खोली है मैंने कई दिन पहले लगाता रिपीट पकड़के चल रहा था इस जोड़ी के बाद यह जोड़ी खोल सकता है क्योंकि मुझे संकेत दिख रहे थे कि यह रिपीट खोल सकता ही है जैसे इसने 23 के उपर 23 मारी थी थोड़ा सा अनुमान लग जाता है चीजों का इसलिए मैं आपके लिए वीडियो भी बना पाता हूँ कल इसने वो ट्रिक पूरी कर दी कि भाई रिपीट 42 को रिपीट 42 में तबदील कर दिया कि भाई यह लो 42 रिपीट कर दी मैंने आपके लिए क्रोशिंग में कल तीन फैमिलिया कवर करी थी जिसमें से भाई दो नो साथ चार की फैमिली सफसे जा सफल रही है जो 42 के रूप में और 42 के रूप में देखने को मिली है एक चीज और बड़ी शांदार है जिस पर बात की जा सकती है वो यह है कि भाई सोनु जी ने बानवे पकड़ रखी दिया आपके सामने कमेंट बोक्स में जाके थोड़ा सा पढ़ ले ना कमेंट को उन्होंने कल कहा कि भाई या बानवे खुल सकती है किया मैं बहुत करता हूँ उनकी दिशावरें बानवे बहुत अच्छे तरीके से फाइदा देखे गई होगी नसीब की बात है एक अजीत कुमार दास जी भाई है जिन्होंने 383 पकड़ी लेकिन नहीं खुली एक सोनु भाई है जिन्होंने जोड़ी पकड़ी वही ट्रिक थी वही पैटन था जब 1-3-6-8-3-0-5-8 में से जोड़ियां खुल रही थी तो 383 नहीं खोली कमपनी ने लेकिन जहां दोनों साच्छार आई वहीं कमपनी ने बानवे खोल दी ये नसीब की बात है ना भाई एक आदमी अपना सिका आज मांगे देख रहा है नहीं चल रहा एक आदमी ने सिक खेल किसी का सगा नहीं है कब किसको फायदा दे दे कब किसको नुकसान पहुचा दे कोई नहीं जानता बस आप अपने अपने खेल में जुड़े रहें अपने अपने खेल में लगे रहें आज खेल में क्या कुछ खास हो सकता है मेरे अंकगडित के हिसाब से तो भाई मेरे पे आप तीन फैमिली है फिर से देख रहे हो चार दो साथ नो जो कल रखी थी दो साथ एक छे एक दो शे साथ वाली फैमिली साथ में भाई आपका जो तीसरी फैमिली है वो आपकी बनेगी एक छे नो चार जैसे एक तालीस है इसी फैमिली से खुलती है बयालीस है दो नो वाली फैमिली से बनती है तो यहां से तीन फैमिलियों के समीकरण बन रहे हैं जोड़ा या जोड़े की गेम खुल सकती है पूरे पूरे चांस रहेंगे जोड़ा या जोड़े की गेम खुलने के तो इसलिए मैंने आज भी कोशिश किये कि भाई तीन फैमिलियां जो अच्छ सकते हैं, अगर आपको कोई डाउट है, आप अंक बदल दो, अगर आपको कोई डाउट है, मत खेलो, यह सिंपल बेसिक्स रहेंगे आपके लिए, कि यही तरीका है, जीत और हार के सामने अपने आपको खड़ा करने का, अब यहां से फटा-फट से कर बात कर लें, विद लोक ही है, साथ में एक सतर पे विश्वास दिखाए, सत्ता मेरा यहां पर मजबूत है, थोड़ा सा इस खेल में एक चीज निराश कर सकते हैं कि क्रोसिंग में ना तिग्गी है ना जीरो है, तो भाई जो भी भाई क्रोसिंग खेल रहा हो, और साथ में दिल्ली बजार की गेम ख पास हुई है, तो उसमें क्रोसिंग खेलने वालों को क्रोसिंग सुनने वालों को लाव है, लेकिन कल कोई जोड़ी पास नहीं हुई, कोई अंक पास नहीं हुआ, गेम राशी में कट गई, तो फिर उसमें क्या होता है, उसमें जिसका नुकसान हो रहा है, वो भी तो चाहत तीस ऐसे करी दी तो भाई एक उमीद ये भी कर लो कि हो सकता है यहाँ पर कमपनी दोनों साचार वाली ट्रिक को तीसरे दिन भी खोल दे और अगर ऐसा होता है तो भाई 42 पर 47 का जोड बहुत अच्छा बन रहा है 42 पर 42 बहुत अच्छी बन रही है अगर तीसरी दुग्गी रिपीट हुई तो ये बड़िया काम कर जाएगा अगर तीसरा चौवा रिपीट हुआ तो चौवा सत्ते के सार बहुत अच्छा सैट हो रहा है और एक भाई यहाँ पर 89 का समीकर मजबूत है अब देखो मेरे पास यहाँ पर सत्ता तीनकों में जुड़ रहा है 47-89 पर 46 मेरा फेवरेट है दुग्गी मेरी फेवरेट है कि भाई चौवा रिपीट कर गया तो 47 दुग्गी रिपीट कर गया तो 62 और बाई सत्ता यहाँ पर बहुत अच्छा बनी रहा है दुग्गी की फैμिली भी होती तो क यहां पर हमारा 21 का खेल बहुत मजबूत था लेकिन सफलता दिलांके नहीं गया 70 का खेल मजबूत था सफलता दिलांके नहीं गया 37 आज भी रहेंगे यहां पे 21 के ऊपर 21 खुलने के 71 खुलने के और भाई 16 खुलने के मेरा यहां पर ना Przyश्ण 1 वहां बहुत बन रहा है और भाई यहाँ पर मेरी फैमिली बन रही है दो एक छे साथ वाली इसलिए मैंने 2170 उसमें से चुन लिया है 16 भी मैंने उसी में से चुन लिया है अगर तुम्हें लग रहा हो कि भाई दो एक छे साथ में से राखा जो परमात्माने रचा हुआ है ना होना वही है आप और मैं अपने अपने प्रयास करेंगे अपनी अपनी कोशी से करेंगे जो की जरूरी भी है तो भाई अब यहां से हम अगली अपनी लोकेशन गली कवर कर लेते हैं गली में भाई 63 के उपर बहुत अच्छी जो ट्रिक पैटन बन रहा है जो डियां बन रही है वो बन रही है भाई छे रिपीट हो सकता है पंजे के साथ अच्छे चांस है ठीक है जी यह बड़िया समीक में जो मनें 14 रिजल्ट देके उसमें सत्ता नहीं खुल रहा तो भाई इसलिए 62-65 का खेल यहां मजबूत रखा गया है छे की संभावना यहां पर बहुत प्रबल हैं अंदर या बाहर देगो मैंने 63-65-62 अंदर की तरफ रखी है लेकिन आप छक्का बाहर की तरफ भी खेल के चलना क्योंकि भाई इसके मूर की कोई बड़ी बात नहीं है यह किस तरीके से खेल को 26 कर दे 56 कर दे तो आप देख लेना जो बड़िया था वो आपको मैंने बता दिया जैसे बड़िया था वैसे बता दिये कि भाई यह बड़िया समीकरण आपके लिए मजबूती वाला समीकरण आपके लिए पेश कर दिया है एक समीकरण और है भाई जो आपको सबसे ज़्यादा फायदा देता है और सेफ फायदा देता है कि भाई आप अपना खेलिन के पास लिखवाओ मेरी जिम्मेदारी मेरे विश्वास पर सबका बुकतान जिम्मेदारी से समय से होता है और आगे भी होता रहेगा बस यही काम है इनका कि भाई गेम समय से ओक्य करनी है आपको समय से बुक्तान करना है गेम समय से ओक्य करनी है समय पे बुक्तान करना है और इससे ज़्यादा आपको कुछ चाहिए भी नहीं होगा भाई सबी खिलाडी जो भी खिलाडी किसी भी पर के नहीं हो रहा 15 15 20 20 मिनिट 25 25 मिनिट इंदिजार करना पड़ रहा है फिर वो सोचता है यार पहले ये तो ओक्के हो जबी तो कुछ और डालूंगा इसलिए भाई काम समय से ओक्के हो जाता है डालते रहो काम और डालते रहो और जोडियां डालते रहो जैसा आपका मन करें क् खिलाडी तो ऐसा ही होता है अपना एक जोड़ी फैकेगा फिर दो चार जोड़ी फैक देगा फिर दो चार जोड़ी और फैक देगा क्योंकि जहां वो देखेगा कि यार कहीं ये ना आ जाए कहीं ये ना जाए कहीं ये ना जाए तो खिलाडी तो उसी को बोलते है भाई ज सबसे बहतरीन समीकरण बन रहा है वो बन रहा है दुगई का 42 की दुगई 62 की दुगई ठीक है यह बड़ी शांदार बन रही है यह आपका मजबूत खेले 62 मैंने दिशावर के लिए ही निकाली थी लेकिन बाद में मैंने ध्यान दिया तो गली में सत्ता नहीं खुला हुआ तो मैंने इसलिए गली में इसे रख दिया है आपका खेल नजदीक रहेगा आपका खेल नजदीक से ही खुलता है आप जितना मरजी अंकडित जाच के परक्के देख लो कहीं ऐसा हो जाया कि वहाई कोई जोडी यहा तारी न मिले तो अलग बात है लेकिन आपको रोजाना खेल एकी तरीके से देखने को मिलेगा कि खेल इर्द इर्द रहता है आसपास से ही जोडियां खुलती है एक जोडियां और मैं रखना चाहता हूँ जो है सरचट की ठीके जी दिशावर में सरचट के चांज सच्चे रह सकते है यहां पे बढ़िया काम कर सकती है जोड़ी तो जो बढ़िया था वो मेरे कुंडू बाब परिवार के सामने है आप इसे सुीका रहें या ना का रहें यह सब कुछ आपके हाथ में है मैं तो आपसे यही प्रातना करना चाता हूँ यही दर्ख्वास्त करना चाता हूँ कि वीडियो पसंद आए तो इसका इस्तेमाल कीजिए लाइक शेर करिए और भाई अपने प्यारे प्यारे कॉमेंट करते रहा करो जो मुझे समझ में आएगा मैं आपकी जवाब जरूर दूँगा कुछ लोग होते जिनको कुछ पूछना पाचना होता है तो भाई बेविकर रहो आपके लिए जो बढ़िया रहेगा उस पे सैमती बताई जाएगी हाँ या ना में जवाब दिया जाएगा तो इनी शब्दों के साथ वीडियो समाप करते हाँ जोड़ के राम राम नमस्कार धेर सारा प्यार